नमस्कार निशामदुलिकर.com में आपका स्वागत है आज हम कच्चे केले फ्राई बनाएंगे तो आए देखें कच्चे केले फ्राई बनाने के लिए हमें किन चीजों की आवश्यक्ता होगी ये कच्चे केले हैं 500 ग्राम टमाटर दो तीन अद्रग एक इंच लंबा टुकड़ा और दो हरी मिर्च जो हमने पीस लिए हैं जीरा आदा छुटी चमच, हेंग एक दो पिंच, हल्दी पाउडर आदा छुटी चमच, धन्या पाउडर एक छुटी चमच, लाल मिर्च पाउडर एक बिटे चार छुटी चमच, नमक स्वाधानुसार या एक छुटी चमच, गरम मसाला एक चोथाई छुटी चमच से कम, हरा धनिया बारीक कटा हुआ एक टिबली स्पून और तेल सब्जी बनाने के लिए ये केले हम काट के तयार कर लेते हैं तो इस तरीके से दोना और से डंठल निकालेंगे और छिलका छील करके हटा देंगे और केले के आदा आदा इंच के टुकड़े काट कर तयार कर लेंगे अगर केले तुरंत बनाने तो इस तरीके से हम काट सकते हैं थोड़ी अगर देर है तो केले के टुकड़ों को हम पानी में डालते जाएंगे ये केले हमें उबालने होंगे तो पानी में थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक डाल करके केलों को उबालेंगे ये केले हमारे कटके तयार हो गया है और अब हम इने उबालने इसके लिए पानी हमने गरम करने रख दिया थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा नमक डाल देंगे इने उबालते समय और केले डाल करके पाच मिनिट तक उबलने देंगे इनना ढखके रख देंगे और पानी में उबालाने के बाद तेन चार मिनिट तक उबलने देंगे ये केले हमारे उबल के तैयार हो गए है हलका सा देख लेंगे दबा करके केले दब रहे हैं केले तैयार हैं और अब हम ये गैस बंद कर देंगे और पानी से केले निकाल लेंगे ये केले हम पानी में से निकाल लेंगे तो किसी भी चल्नी में आप छांदने पानी अलग हो जाएगा केले हमारे रह जाएँगे चल्नी के ऊपर केले फ्राइ करने के लिए हम कडाई में तेल डाल देते हैं तो लगवग एक से दो टेबल स्पून, डेर टेबल स्पून करीड तेल डाल दे रहें तेल गरम होने के बाद हें जीरा डाल देंगे जीरा भुनने के बाद हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर टमाट्टा रद्रक मिर्च का पिसा हुआ पेस नान मिर्च भी लाल देंगे अब मसाले को हम जब तक खूनेंगे तब तक कि मसाले के उपर तेल ना तेहना लगे अब मसाला भुनने में करीब 3-4 निट लग जाएंगे बीच बीच में चलाते रहेंगे मसाले को यह मसाला भुन के तयार हो गया है मसाले को हम जब तक भुनेंगे तब तक कि मसाले के उपर तेम ना तेहने लगे तब ही सबजी में अच्छा टेस्ट आता है और अब हम इसने नमर और यह गरम मसाला मिला देंगे और यह केले जो हमने उबाल के रखें केले और मसाले को अच्छी तरीके से मिलने तक चला चला करके भूनेंगे केले फ्राइ सबजी बनके तयार है और सबजी में हम हरा दनिया डालके मिला देंगे हरा दनिया हम सबसे बाद में इसलिए डालते है ताकि धनिये की खुश्वू जादा से जादा नहके केला फ्राइ सबजी बनके तयार है गैस बन कर देंगे कच्चे केले फ्राइ सबजी तयार है बहुत अच्छी सबजी बनी है बहुत खुश वो आ रही है सबजी में से ये सबजी हमने 500 ग्राम कच्चे केले से बनाई है इतनी सबजी परिवार के 4-5 सदस्यों को परोसी जा सकती है कच्चे के लिए फ्राइ को आप रोटी, चपाती, पराठे या चावल के साथ परुसिए ये सबजी आप बिनाईए और अपने अनभव निशामदलिका.com पर शेर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर